हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे MEMORY यानी स्मृति का सेकंड पार्ट। पहले पार्ट में हमने जो पहली वीडियो बनाई थी उसके अंदर हमने MEMORY का मीनिंग, स्मृति का मतलब, उसके अंदर कौन से कौन से प्रोसेसेस इन्वॉल्व होते हैं, इनकोडिंग यानी सेंसेस से लेना, स्टोरेज भंडारण और रिट्रीवल यानी पुनरुद्धार, जब जरूरत हो तो अपने दिमाग से उसको निकाल के ले आना उस MEMORY को, वो देखा। हमने डिफरेंट थियरीज भी की जिसके अंदर हमने आईपी मॉडल किया एटकिंसन और शेफरिन का, levels of processing model Craik and Lockhart का, और पीडीपी मॉडल जो कि रुमलहार्ट और मैकक्लेलैंड ने दिया था। आज हम करेंगे अपना MEMORY की पार्ट टू वीडियो, ठीक है। इसके अंदर हम ये सारे TOPICS इसमें करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, MEMORY की मेजरमेंट के लिए कि आपको कितना याद है उसको मापने के लिए एक सामान को यूज किया गया, और वो जो सामान था ना वो था सिंपल यानी आसान सा वर्बल शाब्दिक MATERIAL जिसको दिया गया। देखिए किसमें कितनी किसी की याददाश्त है, किसकी कितनी स्मृति है, उसके लिए पहले दे दी गई नंबर वन पे एक सीरियल लिस्ट। अब सीरियल लिस्ट ये थी कि या तो शब्दों की लिस्ट दे दी जैसे कि रैट, कैप, मैट वगैरह, और उसके बाद पूछा गया कि बताओ कि हमने एक लिस्ट दी है और उस लिस्ट में से जिसको जितने याद है उसने वो सारे शब्द बता दिए, तो वो कहलाती है भाई एक सीरियल लिस्ट। वो सीरियल लिस्ट वर्ड्स की भी हो सकती थी, नंबर की भी हो सकती है और नॉनसेंस सिलेबल्स की, यानी नॉनसेंस सिलेबल्स वो यानी ऐसी चीजें जिन जैसे नैल, पैब, इनका कोई मतलब नहीं है ना, अर्थ नहीं है ना, तो इसलिए इन्हें नॉनसेंस सिलेबल्स कहा जाता है। तो पहला था सीरियल लिस्ट। दूसरा है हमारा पेयर्ड एसोसिएट लिस्ट। पेयर्ड यानी कि मिलाकर, एक दूसरे से पेयरिंग है, एसोसिएट लिस्ट है यानी दोनों जोड़कर है, जैसे कॉर्न और म्यूजिक, यानी उनकी पेयरिंग है, उनका आपस में मतलब मिलान तो है मगर एसोसिएशन कोई ऐसा कुछ खास नहीं है कि कौन का म्यूजिक से, बस ऐसे दो वर्ड्स को मिला दिया, उनको पेयरिंग कर दिया और फिर जो है पूछा गया कि हाँ म्यूजिक से रिलेटेड कौन सा शब्द था, उसके साथ क्या था, तो अगर कोई बता देगा कि कौन था तो हाँ उसकी याददाश्त में उसको ये शब्द याद था। और तीसरे नंबर पर था connected discourse. Connected discourse, discourse शब्द आपने इंग्लिश लैंग्वेज में पढ़ा होगा, यानी कि ऐसा पैराग्राफ या फिर ऐसा आप जो है वो रिटर्न MATERIAL है जिसको आप पढ़ रहे हैं, तो एक्चुअल ब्लॉक्स ऑफ लैंग्वेजेस से, यानी कि असली में जो भाषाएँ के ब्लॉक्स होते हैं उनसे रिटर्न में या फिर लिखा हुआ या फिर स्पोकन बताया हुआ दिया गया, और फिर उसे बोला गया कि इसको आप बताइए कि क्या-क्या लिखा हुआ आपने पढ़ा और क्या सुनकर आपने क्या बोल रहे थे वो बताओ। तो इससे जो है वो MEMORY जो है यानी स्मृति की टेस्टिंग हुई। ये MATERIAL था स्मृति को टेस्ट करने का।
मेमोरी को टेस्ट करने का। और मेमोरी की मेजरमेंट के लिए, स्मृति के मापन के लिए एक इंस्ट्रूमेंट यानी कि एक ऐसा सामान जिस पे यूज किया गया नापने के लिए, वो था भाई आपका मेमोरी ड्रम। और ये दिया यूज किया था भाई एबिन गॉस जो थे, उन्होंने इसे बनाया और यूज किया। इसके अंदर क्या किया जाता था, मेमोरी ड्रम के अंदर लैब्स में इसे यूज किया जाता था। एक बारी में देखिए यहाँ पे एक विंडो होती थी और उस पर कोई नॉनसेंस सिलेबल या फिर कोई वर्ड आया दिया जाता था। ऐसे एक एक करके एक एक करके कुछ शब्द या नॉनसेंस सिलेबल्स दिखाए जाते थे और उसके बाद जो पार्टिसिपेंट है उससे पूछा जाता था, जैसे मान लीजिए दस शब्द दिखाए और उसे बोला कि चलो जो दस हैं, दस के हैं, दस उनको आप बताओ। और जितना उन्हें याद हो रहता था, अगर किसी को दस में से दस याद रहे तो उससे कहा जाता था कि इसकी मेमोरी ज्यादा अच्छी है। दस में से किसी को एक दो याद रहे तो उसे कहा गया कि इसकी मेमोरी इतनी अच्छी नहीं है, उसे इतने शब्द याद ही नहीं रहे। तो ये एक इंस्ट्रूमेंट था। भाई आज की डेट में टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट इतनी ज्यादा हो गई है, आपने देखा होगा स्मार्ट बोर्ड आ गए हैं, तो उसके कारण क्या हुआ है कि ये आपका मेमोरी ड्रम था ना, ये फिजिकल इंस्ट्रूमेंट था, इसको इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर से अब आज की डेट में रिप्लेस कर दिया गया है। क्योंकि कंप्यूटर पे देखिए आसान है, और ये तो मतलब एक तरीके से पुराना जैसे टाइपराइटर को रिप्लेस करके कंप्यूटर आ गया ना, ऐसे ही मेमोरी ड्रम को रिप्लेस करके अब इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर से आप मेमोरी टेस्टिंग करते हैं। अब हमारा मेजरमेंट यानी कि हम स्मृति को जो मापन कर रहे हैं उसमें आप क्या मापन कर रहे हैं और क्या है उसका तरीका। देखिए अमाउंट ऑफ रिटेंशन। अब रिटेंशन शब्द समझिए, रिटेंशन शब्द है कि आपने कितना रिटेन करा। आप देखिए कि रिटेन का मतलब ये है कि उसकी कैपेसिटी, जैसे कि एक बाल्टी होती है उसके अंदर कितना पानी, एक लीटर आ जाता है, दो लीटर आ जाता है, तो ऐसे ही रिटेंशन का मतलब है कैपेसिटी, कितना आप रिटेन कर सकते हो। इसका एक फॉर्मूला है, ये बड़ा आसान सा है। देखिए कितना आपने याद किया, ठीक है, और कि उसमें से आप कितना भूल गए, उतना आपने रिटेन कर लिया। यानी कि आपने जो है एक पूरा चैप्टर पढ़ा, ठीक है, आपने उसे अच्छी तरह याद कर लिया, मगर उस पूरे चैप्टर में से क्या हुआ, आप जो है एक तिहाई भाग भूल गए। तो आपने कितना रिटेन किया, आपने रिटेन किया one minus one by three that is two by three. आपने दो बटा तीन भाग जो था आपकी, आपने उसे रिटेन कर लिया उस चैप्टर के की आपकी दो बटा तीन समझ बन गई। तो ये maths का फॉर्मूला है, कई बार सेविंग्स कोड निकालने के लिए भी ये यूज हो जाता है, तो ऐसे कर सकते हैं। तो अब मेजरमेंट के लिए क्या क्या किया जाता है, देखिए सबसे पहला होता है रिकॉग्निशन यानी पुनः स्मरण, रिकॉग्नाइज कर लेना, किसी चीज को पहचान लेना। भाई देखिए सिंपल रिकॉग्निशन ये है कि आपने किसी बंदे को देखा और आपने इसे पहचान लिया कि हाँ मैंने इसे देख रखा है, और एक क्या किया, आपको बहुत सारी फोटोज दे दी और उसमें कहा गया कि पहचानो कि कौन था। तो जैसे कि आप रिकॉग्निशन ये होता है ना कि जैसे कि पुलिस वाले जो है कोई क्राइम सीन होता है तो उसमें बहुत सारे सस्पेक्ट्स को ला देते हैं और गवाह को लेके चश्मदीद को कहते हैं कि जाओ और पता करो कौन है, तो वो क्या करता है, उसको मल्टीपल ऑल्टरनेटिव रिकॉग्निशन दी जाती है, यानी मल्टीपल बहुत सारे अभियुक्त होते हैं, उनमें से उसे पहचानना होता है कि भाई कौन जो है उस टाइम था, कौन क्राइम कर रहा था। तो वो क्या है, मल्टीपल ऑल्टरनेटिव रिकॉग्निशन, उन मल्टीपल लोगों में से पहचानना कि हाँ भाई ये था, इसने खून किया है, तो ये हो गया भाई रिकॉग्निशन, ठीक है। थोड़ा खून वाला एग्जाम्पल दे दिया, मतलब ये आसान तरीका है याद रखने का। दूसरा है रिकॉल, याद करना। अब एक ये है किसी चीज के बारे में आप जो है फ्रीली रिकॉल कर रहे हो कि हाँ उस चैप्टर को मैंने पढ़ा, उसके बारे में ये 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 बातें थी। एक है प्रोब्ड रिकॉल, यानी कि आपसे पूछा जाए कि आपने cdp में मेथड्स में कौन से कौन से मेथड पढ़े, तो आप प्रोबिंग कर रहे हो ना, आप पहले टॉपिक पे गए गए चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागॉजी में, फिर आपने मेथड्स की बात की कौन से कौन से मेथड्स होते हैं, और उसमें फिर आप जो है प्रोब कर रहे हो, धीरे धीरे उसकी तरफ जा रहे हो, ये कहलाती है भाई प्रोब्ड रिकॉल। प्रोब्ड रिकॉल आप जैसे पुलिस वाले करते हैं ना कि बिठा देते हैं और पूछते हैं, जान जब वो करते हैं इंक्वायरी करते हैं, तो वो प्रोब्ड रिकॉल ही करते हैं ना कि याद करो क्या हो रहा था वहां, ये क्या हो रहा था, तो वो सब है प्रोब्ड रिकॉल। अब है सीरियल रिकॉल। सीरियल रिकॉल जो होती है ना भाई वो सिक्वेंशियल होती है। उसके अंदर आप क्या करते हो, आप जैसे मान लीजिए कि आप अपनी चाबी जो है ना हमेशा फ्रिज के ऊपर रखते हो, गाड़ी की चाबी, ठीक है, तो आप क्या करोगे, आप ये याद करोगे कि उस दिन ऐसा क्या हुआ कि अगर फ्रिज पे मुझे आज चाबी नहीं मिल रही कि मैंने फ्रिज पे नहीं रखी, तो क्या हुआ, क्या मेरा कोई फोन आ गया था, क्या मैं उस टाइम बाथरूम में चली गई थी तो मैंने वहीं तो नहीं छोड़ दी होगी। तो आप एक सीरियल कर रहे हो, आप इवेंट्स को याद कर रहे हो कि कौन सा क्या क्या घटा, और उसके बाद आप जो है याद करने की कोशिश कर रहे हो, तो वो कहलाती है भाई सीरियल रिकॉल। अब देखिए जो हमारे एबिनगॉस जो थे ना, उन्होंने दो मेथड दिए, ठीक है, मेजरमेंट करने के लिए कि आप MEMORY को कैसे मेजर करेंगे। एक तो जो था वो था आपका लर्निंग मेथड। लर्निंग मेथड ये था कि आपको एक सामान दे दिया, नॉनसेंस लेबल्स वगैरह, ठीक है, या वर्ड्स दे दिए, और उसके बाद आपको कहा गया कि आप उन्हें लिखो, ठीक है। जो जितने ज्यादा सही लिख देगा, ठीक है, और जितने कम ट्रायल्स लेगा, यानी कि किसी ने एक ही बारी में दस थे, दस के दस याद करे उसे रहे और उसने लिख दिए, किसी ने दो बारी में लिखे, किसी ने तीन बारी में लिखे, तो जिसने सबसे कम बारियां लगाई ना, तो वो जो है उसकी MEMORY ज्यादा अच्छी है, ठीक है। दूसरा जो उसने मेथड दिया वो दिया रीलर्निंग का या फिर सेविंग मेथड का, यानी पुनः सीखने और बचाने की वृद्धि। इसके अंदर क्या होगा कि आपको शब्द दिए, ठीक है, आपने याद किया, आपने दस के दस लिख दिए, ठीक है, फिर आपको टाइम दिया कि आप रेस्ट करो जी, आप आराम करो। ऑब्वियसली आप रेस्ट करोगे तो कुछ चीजें आप भूल जाओगे। अब आप चीजें भूल गए, अब आपको वही लिस्ट दोबारा दी गई, ठीक है, अब आपको दोबारा लिस्ट दी गई तो आपने जो है कि पहली बार जो आपने लिस्ट थी वो दस ट्रायल में याद की थी, ठीक है, अब आपने जो लिस्ट है ना दूसरी बार वही लिस्ट आपने जो है वो याद कर ली है सात ट्रायल्स में। तो देखिए तो आपका सेविंग स्कोर क्या होगा, यानी आपकी बचत क्या हो गई। आपका सेविंग स्कोर मेमोरी का कहलाएगा कि पहले आपने दस ट्रायल लगाए थे, अब जो है आप सात ट्रायल में कर रहे हैं सेकंड बारी में, तो आपका तीन का सेविंग स्कोर है। आपने यानी तीन फीसदी भाग जो था वो आपको याद रहा, आपको सिर्फ याद सात बार ही करना पड़ा। देखिए यही तो है ना, आप बार बार पढ़ते हैं तो आपकी को चीजें जो है वो दोबारा शुरू से नहीं करनी पड़ती ना, कुछ ना कुछ तो आपका सेविंग स्कोर बन ही जाता है, आपको कुछ ना कुछ पहले पढ़ा होता है तो याद तो रहता ही है ना। अब देखते हैं हम इकोनॉमी इन मेमोराइजिंग, यानी कि हम स्मृति जो है ना उसको कैसे बढ़ा सकते हैं या फिर हम कैसे उसको और अच्छा कर सकते हैं, या हमें सारी चीजें याद रहें तो वो कैसे होता है। देखिए वो होता है आपका रेजिटेशन मेथड से। आप बार बार रिसाइट करते रहते हैं ना, जैसे आप छोटे बच्चों के साथ आपने देखा होगा कि उनकी राइम्स जो होती हैं उनको रिसाइट किया जाता है, बार बार उनका उच्चारण करवाया जाता है, रिपीट किया जाता है, तो उससे जो है ज्यादा चांसेस है कि चीजें ज्यादा देर तक दिमाग में याद रहती हैं। ठीक है, दूसरा है होल एंड पार्ट मेथड। देखिए होल मेथड ये है कि होल, होल शब्द से देखिए पूर्ण, पूर्ण और पार्ट हो गया भाई अंश। अब किसी चीज को आप जो है होल एक बारी में आप पूरा पढ़िए, ठीक है, उसको पढ़ लिया एक ही बारी में आपने मेमोरी की यूनिट उठाई और उसको सारा पढ़ लिया, ठीक है। और पार्ट मेथड क्या है, आपने क्या किया उसको पार्ट्स में डिवाइड किया। जैसे मैंने क्या किया है, पहले एक वीडियो बनाई है, फिर अब ये आज दूसरी वीडियो आपके साथ मैं कर रही हूँ, तो वो पार्ट्स में कर रही हूँ मैं। तो इसके दोनों ही चीजों के अपने पॉजिटिव्स भी हैं, नेगेटिव्स भी है। होल मेथड का ये है कि आप एक पूरा पढ़ते हैं एक बारी में, तो जरूरी नहीं है कि आप कहीं पे अटक जाएं, आपको थकावट हो तो आप एंड तक उसी एनर्जी से पढ़ रहे हो और आपकी उतनी ही समझ विकसित विकसित हो। पार्ट में यह है कि आप ऐसे पार्ट्स पार्ट्स में करते रहेंगे ना तो पूरी चीज की विस्तृत समझ आप नहीं बना पाएंगे। तो ज्यादातर साइकोलॉजिस्ट ने किया है कि हमें होल प्लस पार्ट अप्रोच से पढ़ना चाहिए कि पहले हमें होल यानी मोटा मोटा ऊपर तौर से पढ़ लेना चाहिए और फिर उस पार्ट को आइडेंटिफाई करना चाहिए कि हाँ मुझे ये वाला पार्ट नहीं आ रहा, ये अच्छी तरह नहीं हुआ, फिर उस पार्ट को फोकस करके आपको पढ़ना चाहिए। ये अच्छा मेथड है। आप भी ऐसे आप अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप एक किताब को अपनी मान लीजिए मैथ पेडागोजी की आपने किताब ली, पढ़ ली और उनमें आप पढ़ते पढ़ते आपको एक पार्ट्स आपको पता तो चलेगा ना, हाँ ये मुझे थोड़ा कम आ रहा है। तो जब आप दोबारा पढ़ेंगे तो फिर शुरू से ना पढ़ के आप सिर्फ उस पार्ट्स को जो डिफिकल्ट है, जिसकी अंडरस्टैंडिंग कम है, उसको फोकस करते हुए पढ़िए तो आपकी ज्यादा आपकी स्मृति बनेगी और आपको ज्यादा याद रहेगा। तीसरा है भाई spaced and unspaced method. Spaced method देखिए, जिसे स्पेस कहता है ना, स्पेस दो, किसी को स्पेस दो। स्पेस का मतलब यह है कि आपने पढ़ रहे हैं, फिर आपने पढ़ा कुछ, फिर रेस्ट किया, फिर पढ़ा, फिर रेस्ट किया। अनस्पेस्ड मेथड है यानी कि मास प्रैक्टिस, आप एक ही बारे में लग गए भैया आज तो मैं ये चैप्टर पूरा करके मैथ का उठूंगी, और आपने एक ही बारी में पूरी यूनिट के सारे क्वेश्चन कर दिए, तो वो है आपका अनस्पेस्ड मेथड। होल है चैप्टर का तो वो है आपका अनस्पेस्ड मेथड। देखिए होल एंड पार्ट में होल को है यानी चीज को पूर्णतः पढ़ना। अगर कोई पोएम है उसको पूरा पढ़ के उसका मतलब निकालना और फिर उसके अंश में किसी पोएम में कोई दिक्कत आ रही है फिर उस अंश को अच्छी तरह करना। स्पेस्ड मेथड है यानी कि आप क्या करेंगे कि आप पढ़ेंगे, रेस्ट करेंगे, फिर पढ़ेंगे, फिर रेस्ट करेंगे। अनस्पेस्ड है आप एक ही बारी में लेकर बैठ गए और फिर उसको पूरा कर देंगे, तो वो है अनस्पेस्ड या फिर मास प्रैक्टिस। जैसे कि आपने maths पेडागोजी की बुक ली और आपने क्या किया, आज मैं इसे पूरी करके उठूंगा, तो आपने अनस्पेस्ड मेथड से कर लिया। और स्पेस मेथड ये होता कि आपने मैथ पेडागोजी के तीन TOPICS हैं तो आपने पहला एक टॉपिक किया, फिर आपने रेस्ट किया, फिर दूसरा टॉपिक किया, फिर रेस्ट किया, फिर तीसरा टॉपिक किया। अब आप MEMORY की ट्रेनिंग कैसे कर सकते हैं? MEMORY की ट्रेनिंग करने के लिए आप देखिए स्मृति में ना चार भाग आते हैं और वो काफी इन्फ्लुएंस होती है इन चार भागों से। पहला है हमारा लर्निंग यानी अधिगम, ठीक है। लर्निंग क्या है? डिजायरेबल बिहेवियर मॉडिफिकेशन यानी कि वांछनीय व्यवहार, व्यवहार में जो परिवर्तन है वो है आपका अधिगम। अब रिटेंशन, जैसे मैंने कहा कैपेसिटी, अब कितना आप जो है रिटेन कर पाते हैं, भाई ये तो हर एक की अलग अलग होती है ना, ये नेटिव है, ये इनहेरिटेड है, किसी बंदे की ज्यादा होती है, कईयों को आ, पूरी चीजें बहुत ज्यादा याद रहती हैं बारीकी से, कईयों की इतनी नहीं होती कैपेसिटी, तो इसको बढ़ाना या कम करना वो तो थोड़ा मुश्किल है। तो रिटेंशन तो है उसको तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे। रिकॉग्निशन, आप किसी चीज को पहचान पाते हो। अब भैया कई होते हैं बड़े तेज होते हैं पहचान पाने में कि चीजें, कि ये चीज ऐसे, ये तौलिया ऐसे तो नहीं सूखा हुआ था, ये तो ऐसे सूखा हुआ था, तो उनकी रिकॉग्निशन पावर जो होती है ना वो पर्सन टू पर्सन डिफर करती है। वो प्रॉम्प्ट है यानी अपने आप से, और स्पॉन्टेनियस है यानी कि एकदम से आती है, वो आप सिखा नहीं सकते। अगर किसी को कोई है ध्यान देने की जिसकी आदत नहीं है, आप उसे बार बार कहोगे कि इस पे ध्यान दे, इस पे ध्यान दे, तो वो ऐसे नहीं हो पाएगा। और किसी की आदत ही है ध्यान देने की, छोटी छोटी बारीकियों को काटने की, ना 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 काटने की, तो वो तो रिकॉग्नाइज कर ही लेगा ना। तो इस पे भी हम कुछ ज्यादा इंप्रूवमेंट वाला काम नहीं कर सकते। जो हम मेन काम कर सकते हैं ना वो कर सकते हैं अधिगम में और रिकॉल में। इनमें जो है ना हम क्या करें कि हमारी MEMORY अच्छी हो जाए, तो वो हम काम कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इन दोनों में हम कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। रिकॉल कर पाना, किसी चीज को दोबारा याद कर पाना कि हाँ ये चीज ऐसे थी, तो इसके लिए रिकॉल करने के लिए जरूरी है कि आप जो है एंजाइटी ना हो, यानी आपको किसी चीज का तनाव ना हो, डर ना हो, और आप किसी इमोशनल स्टेट में ना हो, यानी कि आप जो है घबराए हुए ना हो। देखिए रिकॉल जो है पेपर में आप क्यों नहीं कर पाते, आप क्या होता है बहुत ही एक्साइटेड स्टेज में हो, आपका पेपर है, आपको पता है कि अगर मैंने सही गोले नहीं भरे तो मेरे को नौकरी नहीं लगेगी, तो आप एक इमोशनल स्टेट में एंजाइटी में हो गए, जिसके कारण क्या हो गया, रिकॉल कर पाना मुश्किल होगा। तो इसलिए नॉर्मल रहिए, टेंशन फ्री रहिए, तो आप खुद ही रिकॉल कर पाएंगे कि ये तो भाई यहाँ पे ये मैडम ने बताई थी ये वाली बात, हाँ ये तो मैंने बुक के ये उस बुक पे था, हाँ और ऐसा था। आप देखिए इतना अच्छी तरह अगर आप पढ़ेंगे ना तो आप पेपर के अंदर अगर चारों ऑप्शन आएंगे ना तो आपको जो सही आंसर होगा ना वो उभरा हुआ नजर आएगा, मतलब वो पढ़ने वाले के इतने क्लियर हो जाते हैं जब कॉन्सेप्ट, और उसको पता चलता है ये तो भैया उस बुक में था और ऐसे था। तो इसलिए एंजाइटी फ्री रहिए, रिकॉल करना है अच्छा तो कॉन्फिडेंस रखिए अपनी एबिलिटी में, आत्मविश्वास बना के रखिए, एसोसिएशन बनाइए। देखिए ये मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट मानती हूँ और खुद के लिए जब मैं पढ़ती थी तो मैं इस चीज को बहुत अच्छी तरह मानती थी कि जैसे जैसे आप एसोसिएट करेंगे, जैसे अगर मैथ पेडागॉजी है, आपको ऐसे सोचो कि ये तो अलग ही है, साइकोलॉजी अलग ही है, ऐसा नहीं है। मैथ पेडागॉजी के कॉन्सेप्ट जो है ना वो भी कहीं ना कहीं बच्चे से जुड़े हैं और बच्चा क्या है उसकी डेवलपमेंट जुड़ी हुई है उससे, जो कि साइकोलॉजी का कॉन्सेप्ट है। बच्चे के साथ उसके समाजशास्त्र भी जुड़ा हुआ है क्योंकि वो सामाजिक प्राणी है। तो ये सारी चीजें ना एसोसिएटेड हैं, ऐसा नहीं है कि एक सब्जेक्ट बिल्कुल अलग है दूसरा अलग है। सब आज की डेट में इंटीग्रेटेड लर्निंग है और आपको कॉन्सेप्ट्स ही ऐसे बनाने हैं कि आपके कॉन्सेप्ट दूसरे कॉन्सेप्ट से बहुत अच्छी तरह क्लियरली जुड़े हुए हो। ऐसा नहीं कि ऐसे उनकी ब्लरी लाइंस है कि हाँ ये हो भी सकता है इससे मिला हुआ, हाँ ये भी नहीं। आपके अच्छे आइडियाज जुड़े हुए होंगे, एसोसिएटेड होंगे, कनेक्शंस होंगे उनके बीच में और सिस्टमेटिकली सोचेंगे आप कि ये चीज ऐसे थी, ऐसे थी, ऐसे थी, तो उससे जो है आपका रिकॉल और अच्छा होगा। ठीक है, आप ना कई बार क्या करते हैं, हम किसी चीज को सोचने लग जाते हैं कि अरे ये गाना मैंने कहाँ सुना था, कहाँ सुना था, इस बंदे को कहाँ देखा था, कहाँ देखा था, और उसमें बहुत सारी एनर्जी हम वेस्ट कर देते हैं। ये ये क्वेश्चन नहीं आ रहा, क्यों नहीं आ रहा, मैंने देखा था, देखा था। तो उसका क्या तरीका है कि आप एक चीज के पीछे ऐसे बिल्कुल पीछे मत पड़ जाइए, थोड़ा रिलैक्स कीजिए और उसके बाद दोबारा उस चीज पे लगिए। आप देखिए आपका रिकॉल इंप्रूव होगा और आप जो है जल्दी आइडेंटिफाई कर पाएंगे और जल्दी उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। तो भाई ये तो तरीके हो गए आपका रिकॉल को सुधार करने के कि आप रिकॉल कैसे अपना अच्छा इंप्रूव कर सकते हैं। अब हम देखते हैं हम लर्निंग यानी अधिगम को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। अधिगम को इंप्रूव करने के लिए भाई देखिए विल टू लर्न होना चाहिए, सीखने का तत्परता बहुत होनी जरूरी है। हम या फिर सभी टीचर्स जो भी हैं वो अपनी तरफ से तो पूरी कोशिश करते हैं सिखाने की, मगर जब तक अगर स्टूडेंट्स ही तैयार नहीं होगा, वो ही रेडी नहीं होगा, तो कैसे सिलेक्शन होगा। मेन तो लर्नर को सीखने के लिए तत्पर होना बहुत जरूरी है। इंटरेस्ट और अटेंशन, देखिए अटेंशन ध्यान केंद्रित होगा ना, अपने ध्यान को फोकस कीजिए, केंद्रित कीजिए, ध्यान दीजिए चीजों पे और इंटरेस्ट लेके पढ़िए, बर्डन लेके मत पढ़िए। आप सोचिए कि आज मुझे कुछ नया सीखने को मिल रहा है, मजा आएगा और कुछ बढ़िया तरीके से सीखूंगा, पॉजिटिव तरीके से रहिए। एडॉप्ट कीजिए प्रॉपर मेथड MEMORIZATION का, यानी प्रॉपर मेथड्स होते हैं उनको देखिए।
आप जो है एसोसिएशन, जैसे मैंने कहा, कंसेप्ट मैप बना के कर सकते हैं, एक चीज कहाँ से जुड़ी हुई है उस चीजों को देख सकते हैं। ग्रुपिंग और रिदम यूज कर सकते हैं। देखिए आप छोटे बच्चों को जो है हम ना काफी राइम्स कर, करवाते हैं, पहाड़े भी टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो वो रिदमिक पैटर्न में ना उनको याद काफी रहता है, उसको यूज करते हैं। Utilizes as many as senses possible. देखिए जितनी सेंसेस को आप यूज करेंगे ना उतना ज्यादा अच्छा रहता है। आजकल देखिए आप पहले तो क्या था, सिर्फ किताब से पढ़ा और आपको जो है वो टीचर ने बताया ये किताब है या ये सप्लीमेंट्री बुक है उससे किया, मगर आज की डेट में तो अगर आपको ईयर के बारे में समझना है, कान के बारे में, तो इतनी अच्छी वीडियोस अवेलेबल हैं आपको, इतनी पिक्चर्स हैं, स्मार्ट बोर्ड्स हैं, आपके पास इतनी आ, सामान है कि आप अच्छी तरह से एक एक चीज को देख सकते हो। आप ज्यादा सेंसेस को इन्वॉल्व कर सकते हो अपनी आंखों को, और मतलब आपको लाइव दिखाई दे सकता है। तो उससे क्या होगा, उससे आपकी लर्निंग इंप्रूव होगी। जितने सेंसेस को यूज करेंगे उतनी लर्निंग ज्यादा इंप्रूव होगी। अरेंज कीजिए बेटर लर्निंग सिचुएशंस को। लर्नर्स के इंटरनल फैक्टर्स भी भाई लर्निंग को इन्फ्लुएंस करते हैं। अगर कोई बीमार है तो वो कैसे उसका अधिगम अच्छी तरह हो जाएगा। कोई पेपर वाले दिन ही बीमार हो गया तो ऑब्वियसली वो जो है पेपर अच्छी तरह परफॉर्म नहीं करेगा ना। तो अपने इंटरनली आप अपने आप को स्ट्रांग बनाइए, एक्सरसाइजेस कीजिए और योगा, मेडिटेशन, इन चीजों को भी कीजिए, क्योंकि ये सब आपकी कंसंट्रेशन इंप्रूव करेगी, हेल्थ इंप्रूव करेगी। हेल्थ बढ़िया होगी तभी तो अच्छा अधिगम होगा। Provision for change and proper rest. देखिए चेंज लाना भी बहुत ही जरूरी है। अपना मोनोटोनस जो है ना, रूटीन पकड़ लिया कि भाई मुझे ये करना है, बस ऐसे ऐसे करते जाना है। देखिए रूटीन जरूरी है, मगर आपको मोनोटोनी नहीं लानी, बोरियत नहीं लानी। बोरियत ला, लाने के लिए आप जरूरी है कि आप दिन में बातचीत करिए, अपने पढ़ने के समय को जो है उसको ऐसा नियोजित कीजिए कि आपको कहीं ना कहीं किसी कोई एक बंदा हो जो आपकी बात सुन सके। आप प्रॉपरली रेस्ट कीजिए, सोना बहुत ही जरूरी है। ऐसा नहीं है कि बस पेपर आने वाला है अब तो मैं दो घंटे सोऊंगा, तो उससे लर्निंग कोई इंप्रूव नहीं होगी। लर्निंग, अधिगम, पेपर में पास भी होना है ना, तो उसके लिए है कि आपको तैयारी शुरू से, अगर डेट अब dsssb की वैकेंसी आ गई है तो आप अभी से शुरू कीजिए। आप एक हफ्ते एक महीने पहले कोई टॉनिक या कोई डोज नहीं होती जो आपको गोलियां मिल जाएंगी और आप पेपर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके लिए जरूरी है कि आपकी लंबी मेहनत होनी चाहिए और कंटिन्यूअस होनी चाहिए, कंसिस्टेंसी बहुत ही जरूरी है। अब देखिए रिपीटेशन और प्रैक्टिस भी बहुत जरूरी है। आपने जैसे देखा कि एबिनगॉस ने कहा ना, जैसे वो लर्निंग मेथड और सेविंग मेथड में, जब सेविंग मेथड में हमने देखा कि दूसरी बारी में आपने कितने ट्रायल्स लिए, तो कोशिश कीजिए जब आप दूसरे बार करें कोर्स को तो आप उसमें कम ट्रायल्स लें, यानी कि आपको जो है आपको इतना याद रहे कि आपने आपका कम समय लगे, और मेन मेन पॉइंट्स को जो है आप रिपीट कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए और सोर्सेज से उसकी इंफॉर्मेशन लीजिए और उसको सुधारिए।
देखिए, ये क्वेश्चन जो है ना S Q four R technique ये आ सकता है। ये लैंग्वेज में काफ़ी क्वेश्चन आता है। ये जो S Q four R technique दिया था, ये दिया था थॉमस और रॉबिन्सन ने। ये जो है किसी भी टेक्स्ट होता है, कोई भी रिटर्न मटेरियल होता है तो सबसे पहले उसको सर्वे कीजिए कि इसमें क्या क्या है। क्वेश्चन पूछिए कि क्या मैं पढ़ रहा हूँ, क्यों पढ़ रहा हूँ, इससे मुझे क्या मिलेगा और क्या क्या इस चीज़ में क्या क्या जो है मेन किरदार है, क्या है। फिर आप क्या कीजिए, उसको रीड कीजिए, पढ़िए। फिर आप जो है रिफ्लेक्ट कीजिए, अब सोचिए उसके बारे में, चिंतन कीजिए। अब रिसाइट कीजिए, बोलिए उसके बारे में और रिकॉल कीजिए कि कैसे सीक्वेंस ऑफ़ इवेंट्स हुए, कि अगर कोई कहानी थी प्रेमचंद की तो उसमें क्या हुआ, कि कैसे दो वो बैल थे तो उनके क्या क्या एपिसोड थे, हीरा मोती का, तो वो सारा रिकॉल करने की कोशिश कीजिए और उसके बाद रिव्यू कीजिए। देखिए रिव्यू एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। इसके अंदर आपने स्टार्टिंग में जो क्वेश्चन लेके चले थे ना, उन क्वेश्चंस को दोबारा से देखिए कि क्या उन सबके जवाब मिल गए। जवाब मिल गए तो हाँ, उस टेक्स्ट से आपकी अच्छी समझ बन गई। अगर नहीं मिले तो दोबारा से ये प्रोसेस कीजिए, सर्वे कीजिए, फिर उस टेक्स्ट के से क्वेश्चन पूछिए, फिर रीड कीजिए, फिर उसके बारे में रिफ्लेक्ट सोचिए, रिसाइट कीजिए, बताइए, रिकॉल कीजिए इवेंट्स को और फिर रिव्यू कीजिए। और अब की बार जब रिव्यू होगा, अगर आपके जो सवाल आप लेके चले थे उनकी समझ आपकी विकसित हो गई, जो टॉपिक समझ में नहीं आ रहा था वो सारा क्लियर हो गया, तो ये आपने S Q four R technique से आपने एक टेक्स्ट की अच्छी अंडरस्टैंडिंग बना ली। और ये जो दिया था ना भाई, ये दिया था थॉमस और रॉबिन्सन ने। अब बारहवां स्टेप जो है वो है निमोनिक्स। निमोनिक्स जो है ना एक ग्रीक शब्द है। ग्रीक शब्द है, उसका मतलब है एड टू मेमोरी, यानी कि ऐसी चीज जिससे कि आपको मदद मिलती है स्मृति में। अब वो कैसे मिलती है, उसके कई मेथड्स हैं। अब देखिए मेथड ऑफ लोकाई, लोकाई का मतलब होता है लोकेशंस और प्लेसेस। आप देखिए कि आप जो है ना वो याद करना चाहते हैं आप भारत के जितने भी राज्य हैं उनके बारे में और उनकी कैपिटल के बारे में, तो आपने क्या किया, मैप लिया। मैप के अंदर आप जो है लोकेट कर रहे हैं कि कौन सा राज्य कहाँ स्थित है, उसके बारे में थोड़ा बहुत जान रहे हैं कि हाँ ये ये तूफान आया तो यहाँ पे ये अरब सागर से आया तो ये वाले राज्य प्रभावित हुए, ये बंगाल की खाड़ी से में ये वाला तूफान उठ रहा है तो उड़ीसा बंगाल प्रभावित हो रहे हैं। तो उस तरीके से जो है ना आप लोकेशंस के साथ चीजों को जोड़ते हुए जो समझ बना रहे हैं वो एक हमारा निमोनिक टेक्निक आप यूज कर सकते हैं। दूसरा है आपका पेगवर्ड मेथड। आप देखिए पेगवर्ड मेथड के अंदर आप क्या करते हैं, आप ना कोई वर्ड बना लेते हैं। जैसे आपने बोला पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो आपने पी से क्या लिया, आपने साइन थीटा की वैल्यू बोल दी कि पी बाय एच होती है, यानी perpendicular by hypotenuse. Cos theta होता है आपका बेस बटा हाइपोटेन्यूज, और टेन थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, तो आपने एक वर्ड बना लिया पंद्री, पंडित बद्री प्रसाद। तो इस तरीके से आप जो है हिस्ट्री में भी कई लोग ऐसे बनाते हैं और उससे याद करने की कोशिश करते हैं कि वो वर्ड याद आ जाता है तो आप उससे जो है वो आ, कि ये सीक्वेंस था, औरंगजेब आया या अकबर पहले आया, तो वो एक हायरार्की में वर्ड्स याद कर लेते हैं, पेग वर्ड्स, तो वो पेग्स की तरह काम करते हैं, यानी कि वो लोग बता देते हैं कि इसके बाद ये था, ठीक है। नरेटिव चेनिंग मेथड जो है उसमें आप एक नरेशन की, आप एक कहानी की तरह याद करने की कोशिश करते हैं सीक्वेंस को। हिस्ट्री में ज़्यादा यूज होता है कि पहले ये हो रहा था, फिर ये हुआ, फिर ये राजा आया, उसने ये मॉन्यूमेंट्स बनाई, ये सब। डी होता है आपका इनिशियल लेटर स्टेट। जैसे कि आप देखिए बोर्ड मास, बोर्ड मास के अंदर आपने याद कर लिया कि पहले ब्रैकेट ओपन करेंगे, फिर डिवीजन होगा, फिर मल्टीप्लिकेशन होगा, फिर एडिशन होगा, ठीक है, फिर जो है आप सब्ट्रैक्शन करेंगे। तो ये एक तरीका है जिससे आप याद कर सकते हैं कि आपको कैसे कैसे खोलना है, ठीक है। कीवर्ड मेथड है एक लास्ट स्टेप। कीवर्ड मेथड आप ये देखिए, जैसे कि कई वर्ड्स होते हैं, जैसे कि आप देखिए कि एक वर्ड है, आपने देखा हो, आपने सुना होगा ग्लोवा। ये ग्लोवा वर्ड सर्बिया में काफी आया, जैसे ग्लोवा डच में कॉम, तो ग्लोवा वर्ड का देखा मैंने कि ये एक रशियन वर्ड है। ये रशियन वर्ड जो है ना, इसका मतलब ये होता है कि बड़ा हेड, हेड। तो अब हेड वर्ड जो है उसको याद करना, इंग्लिश में उसका मतलब है हेड, सिर। तो ग्लोवा वर्ड को याद करने के लिए मैंने सोचा ग्लोवा यानी गुलीवर, गुलीवर जो था वो छोटे छोटे जब उस बंदे उसको मिल गए थे, वो एक टापू पे गया था, तो गुलीवर कितना बड़ा लग रहा होगा, उसका कितना बड़ा सर होगा। तो उस तरीके से मैंने जो है वो एक इमेजरी बना ली, यानी इमेज बना ली दिमाग में, और उससे उस शब्द ग्लोवा को याद करने की कोशिश करी। जैसे सर्बियन में चाओ बोलते हैं हेलो को, चाओ, तो वो क्या कहेंगे चाओ। तो मुझे, मैंने उसको हेलो को और चाओ को करने की ये लिए क्या किया, क्योंकि जब भी मैं किसी से बोली उसने मुझे चाओ कहा, ठीक है, तो मैंने कहा ये मुझे हेलो के लिए चाओ बोल रहा है, तो वो एक मैंने एसोसिएट बना लिया। तो आप निमोनिक्स तरीके हैं आपकी मेमोरी को एड करने के लिए, शॉर्टकट्स हैं, कई बार यूज करते हो कि आगे आगे शब्दों के लेटर जो है उन्हें याद कर लो, उससे रिलेटेड मिलता जुलता याद कर लो, उससे जो है आपकी स्मृति इंप्रूव हो सकती है। और पेपर में कई बार आपको ये निमोनिक्स काम दे देते हैं और आप जल्दी से उनको लगा पाते हो। ये एक तरीका है, मगर असली अंडरस्टैंडिंग अगर बनानी है किसी चीज की तो आप निमोनिक्स को रटने पे ना लगाएं, उसको एक थोड़ी सी हेल्प की तरह लें। जैसे कि शॉर्ट ट्रिक्स होती है ना maths में, क्या शॉर्ट ट्रिक ही से ही पेपर क्वालिफाई होता है? नहीं होता ना, आपको लॉन्ग मेथड उसकी समझ आनी बहुत जरूरी है। इसलिए मान लीजिए निमोनिक्स जो है ना वो एक तरीके की मेमोरी की शॉर्ट ट्रिक्स है, मगर अल्टीमेटली अगर आपको समझ बनानी है विस्तृत तौर पे, गहन, डीप, तो आपको किसी भी चीज को समझते हुए पढ़ना पड़ेगा, पढ़ने से ही समझ बनती है। So thank you very much. उम्मीद करती हूँ ये मेमोरी की सेकंड वीडियो आपके को समझ में आएगी। और अब हम इसका मेमोरी का थर्ड पार्ट करेंगे और वो है फॉरगेटिंग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much. जय हिंद।